नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, रेलवे की डेट आ गई है, अन्य प्रतियोगी परीक्षाएं भी अब शुरू होने वाली हैं। आपको पता है कि हर एग्जाम में History फेवरेट होती है। इस वीडियो में आपके लिए चुनिंदा 40 क्वेश्चन History के लेकर आया हूं, जो कि किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और ये सभी एग्जाम्स के लिए मास्टर वीडियो है। आप चेक कर लीजिए क्या ये History के 40 क्वेश्चंस आपको याद हैं, क्योंकि थोड़े-थोड़े करके ही बहुत क्वेश्चन याद होते हैं। इस वीडियो में से 5 से 6 नंबर के क्वेश्चन रेलवे और अन्य एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे, तो ये 40 क्वेश्चन याद कर लीजिए। आपके लिए कौन सा क्वेश्चन आएगा ये आप नहीं जानते हैं, लेकिन 40 क्वेश्चन में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन आएगा, ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, याद कर लीजिए 40 के 40, जिससे कोई भी प्रश्न आए तो आपसे बिल्कुल ना छूटे और आपकी स्कोरिंग जो है कतई कम ना हो, क्योंकि अगर अभी बच गए तो फिर बाद में हमेशा के लिए ही बचे रहोगे। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे प्रश्न पहला जो है ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 1 आपसे पूछा गया है, पानीपत की दूसरी लड़ाई जो कि 5 नवंबर 1556 को हुई थी, निम्नलिखित में से ये किसके बीच में हुई थी? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 में 3 नवंबर को हुई थी, ये अकबर और हेमू के बीच में हुई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी सही उत्तर हो जाएगा। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 को अकबर और हेमू के बीच में हुई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पुलिकट स्थित किला का निर्माण किसने करवाया था? पुलिकट के पास में एक किला है, उस किले का निर्माण किसने कराया था? तो पुलिकट के पास जो किला है उसका निर्माण हॉलैंड वासियों ने कराया था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किसके द्वारा किया गया था? तो पहला भारतीय साम्राज्य किसके द्वारा स्थापित हुआ था? तो राइट आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा पहला भारतीय साम्राज्य जो है स्थापित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? तो प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण ईरानियों के द्वारा हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ईरानियों के द्वारा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सा विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था? प्राचीन भारत में इनमें से कौन सा विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था? तो विक्रमशिला, तक्षशिला ये दोनों केंद्र थे और कौशाम्बी जो है विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौशाम्बी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा कहां पर स्थित है? प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा कहां पर स्थित है? तो प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा ग्वालियर में है। ऑप्शन नंबर ग्वालियर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, बालाकोट की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा? बालाकोट की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो 1831 में। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। बालाकोट की लड़ाई 1831 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खिलजी ने बिहार प्रदेश को सर्वप्रथम मुस्लिम शासक था जिसने जीता था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, भारत का कौन सा मोहिनी अट्टम नृत्य से संबंधित राज्य है? इनमें से कौन सा राज्य भारत का मोहिनी अट्टम से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत का केरल राज्य जो है मोहिनी अट्टम से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला governor general Thomas Smythe, option number A इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, थॉमस स्माइथ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो राइट आंसर हो जाएगा हड़प्पा। भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर था हड़प्पा, इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बक्सर की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? बक्सर की लड़ाई जो है किस वर्ष हुई थी? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा 1764 में। ऑप्शन नंबर बक्सर की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो बक्सर की लड़ाई जो है 1764 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। अल बरूनी किसके साथ में भारत आया था? राइट आंसर क्या है? अल बरूनी जो था किसके साथ भारत आया था? तो महमूद गजनवी के साथ में, माफ करिएगा महमूद गजनी के साथ में अल बरूनी जो भारत आया था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। इनमें से किस राजा ने दक्षिणापथ में स्थित 12 राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की थी? इनमें से किस राजा ने दक्षिणापथ में स्थित 12 राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की थी? तो समुद्रगुप्त ने, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। दक्षिणापथ में स्थित 12 राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है? इनमें से किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य की उत्पत्ति का काल माना जाता है? तो राष्ट्रकूट राजवंश का काल जो है कन्नड़ साहित्य की उत्पत्ति का काल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किस वर्ष अकबर ने तीर्थ यात्रा समाप्त कर दी थी? इनमें से किस वर्ष अकबर ने तीर्थ यात्रा समाप्त कर दी थी? तो 1563 में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अकबर ने तीर्थ यात्रा समाप्त कर दी थी 1563 में, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, इनमें से किस शासक ने छत्रपति शिवाजी को भारत के राजा की उपाधि दी थी? इनमें से किस शासक ने छत्रपति शिवाजी को भारत के राजा की उपाधि दी थी? तो राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब ने। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इनमें से किस शासक ने छत्रपति शिवाजी को भारत के राजा की उपाधि दी थी? तो औरंगजेब ने छत्रपति शिवाजी को भारत के राजा की उपाधि दी थी।
अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से किसके बारे में नरम दलीय पद का प्रयोग नहीं किया जाता है? इनमें से किसके बारे में नरम दलीय पद का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो बिपिन चंद्र पाल जो है नरम दल के प्रयोग, नरम दल के सदस्य नहीं थे। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा बिपिन चंद्र पाल नरम दल के सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, इनमें से किसने भारत में वहाबी आंदोलन शुरू किया था? इनमें से किसने भारत में वहाबी आंदोलन शुरू किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर राय बरेली के सैयद अहमद ने। ऑप्शन नंबर डी राय बरेली के सैयद अहमद ने भारत में वहाबी आंदोलन जो है शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, अ हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के लेखक कौन है? अ हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के लेखक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा Reema Ahuja. Option number C Reema Ahuja जो है अ हिस्ट्री ऑफ राजस्थान की लेखक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, किस अवधि में रामायण और महाभारत की रचना हुई थी? किस अवधि में रामायण और महाभारत की रचना हुई थी? तो आर्य अवधि में रामायण और महाभारत की जो है रचना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसके शासनकाल के दौरान हेनसांग भारत भ्रमण पर आया था? किसके शासनकाल के दौरान हेनसांग भारत भ्रमण पर आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान हेनसांग जो है भारत भ्रमण पर आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसने बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया था? किसने बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया था? तो Murshid Quli Khan. Option number B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। मुर्शिद कुली खां ने बंगाल को मुगल साम्राज्य से स्वतंत्र करके, पृथक करके स्वतंत्र किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, गुप्त राजवंश किसके लिए प्रसिद्ध था? राइट आंसर क्या है? गुप्त राजवंश जो है किसके लिए प्रसिद्ध था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुप्त राजवंश जो है यहां पर कला और स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध था। ऑप्शन नंबर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गुप्त राजवंश जो है कला और स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध माना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, गुप्त राजवंश जिसमें समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य की सरकारी दरबारी भाषा क्या थी? गुप्त राजवंश की सरकारी दरबारी भाषा क्या थी? तो समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य, इन सभी गुप्त राजवंश के राजाओं की सरकारी दरबारी भाषा संस्कृत हुआ करती थी। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गांधी जी के कौन से अनुयायी पेशे से एक शिक्षक थे? गांधी जी के कौन से अनुयायी पेशे से एक शिक्षक थे? तो J B Kripalani, option number A इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गांधी जी के अनुयायी पेशे से एक शिक्षक थे जेबी कृपलानी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, ग्रांड ट्रंक सड़क किस शहर से किस शहर को जोड़ती है? तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आप मुझे आंसर बताइए। मान लीजिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा और कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर शेयर करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है।
जिसके भी आंसर गलत होते हैं वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या पूछा गया है, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहां पर की गई थी? गौतम बुद्ध के द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहां पर की गई थी? तो गौतम बुद्ध के द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कपिल वस्तु में की गई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कपिल वस्तु इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चांद बीबी ने कहां शासन किया था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चांद बीबी ने कहां पर शासन किया था? तो अहमदनगर में। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। चांद बीबी ने जो है अहमदनगर में शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो जीवाजी राव सिंधिया ने ग्वालियर नगर की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या पूछा गया है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में किसके बीच लड़ा गया था? तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में किसके बीच लड़ा गया था? तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न है ज्योतिबा फुले की मृत्यु कब हुई थी? तो ज्योतिबा फुले की मृत्यु 28 नवंबर 1890 में हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, दक्षिण अफ्रीका की यात्रा पूरी करके महात्मा गांधी किस वर्ष भारत लौटे थे? दक्षिण अफ्रीका की यात्रा करके पूरी यात्रा करके महात्मा गांधी किस वर्ष भारत लौटे थे? तो 1915 में महात्मा गांधी जो है भारत लौटे थे दक्षिण अफ्रीका की यात्रा पूरी करके। तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया था? तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया था? तो मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को तराइन के द्वितीय युद्ध में पराजित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो फारसी दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, नागार्जुन अभिलेख से किसके बारे में जानकारियां मिलती हैं? तो नागार्जुन अभिलेख से बौद्ध धर्म के बारे में जानकारियां मिलती हैं। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक का वास्तविक नाम अली गौहर था? निम्नलिखित में से किस मुगल शासक का वास्तविक नाम अली गौहर था? तो राइट आंसर हो जाएगा शाह आलम द्वितीय। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए, निम्न में से किस मुगल शासक का वास्तविक नाम अली गौहर था? तो शाह आलम द्वितीय का नाम अली गौहर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस मुगल बादशाह का मूल नाम रोशन अख्तर था? निम्न में से किस मुगल बादशाह का मूल नाम रोशन अख्तर था? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मोहम्मद शाह का मूल नाम रोशन अख्तर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, निम्न में से किसने बीजक कृति लिखी है? बीजक को किसने लिखा है? तो कबीर जी ने बीजक को लिखा है। राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस वेद में यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता लगाया जाता है? तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, लाइक करना ना भूलें, लाइक ज़रूर करें और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।